हूँ KnowledgeGATE प्लेटफॉर्म पे। इस प्लेलिस्ट में बात कर रहे हैं TOC के बारे में। फंडामेंटल इंट्रोडक्शन कंप्लीट कर चुके हैं। अभी वैसे मेरे को बात करनी है डीएफए के बारे में, बट बिफोर मैं एग्जैक्टली एकदम डीएफए पे कूद जाऊँ, आ, पूरे सब्जेक्ट को ना एक जगह कंक्लूड कर लेना बहुत ज़रूरी होगा। क्या कहानी है, क्या चीज़ है, because देखो इस सब्जेक्ट को ऑब्जर्व करने के दो तरीके मैंने आपको बताए। पहला तरीका है कि आप मशीन मॉडल के थ्रू स्टडी करो और दूसरा तरीका है ग्रामर्स के थ्रू स्टडी करो। और लास्ट वीडियो में दोनों का एग्जाम्पल हमने देखा, बट ओवरऑल क्या ऑब्जर्वेशन है और इस सब्जेक्ट में किस टॉपिक को कितना इंपॉर्टेंस देना चाहिए, एक पूरा का पूरा ग्राफ बना के आपको समझाता हूँ। मैं चाहता यहाँ पे ना तो ग्राफ पहले से भी बना के रख सकता था, बट उसका फ़ायदा नहीं होगा because again फिर वो एक तरीके से रीड करता तो बोरिंग हो जाता। अगेन समझो, एक एग्जाम्पल जो हमने ऑलरेडी डिस्कस किया और उससे एक बात समझ आई कि ग्रामर जो है वो जनरेटर है और लैंग्वेज जो है वो एक, जो मशीन है जो वो एक्सेप्टर है। तो पूरी की पूरी जो कहानी है ना वो वैसे सोचा जाए तो ग्रामर के इर्द गिर्द ही घूमती है। तो मैं ग्रामर के हिसाब से आपको समझाता हूँ कैसे करेंगे, क्या करेंगे, वो बात की बात है। बेसिक बेसिक आइडिया ऑब्जर्व करिएगा। यहाँ पर हम क्या करते हैं सर, ग्रामर को चार टाइप में हम डिवाइड करते हैं। पूरा Chomsky hierarchy rule based idea है, बाद में डिफाइन करेंगे। अभी तुमने ग्रामर को भी मैथमेटिकली डिफाइन नहीं किया तो डिफरेंशिएट करना बहुत दूर की बात है। Based on the idea differentiate भी करेंगे। और यहाँ पर चार तरह की ग्रामर हम सबसे पहले ऑब्जर्व करते हैं। आ, अगर मैं बेसिक से शुरू करूँ, हम बोलते हैं रेगुलर ग्रामर। अभी मैं किसी का फुल फॉर्म नहीं लिख रहा, just basic basic regular grammar. एक हमारे पास होता है context free grammar, then you have context sensitive grammar and then you have recursively enumerable grammar. अभी मैं बता दूं क्योंकि हो सकता है कुछ लोग किसी और टर्मिनोलॉजी के थ्रू पढ़े हों, क्या इन ग्रामर के और भी बहुत सारे नाम हैं? जी हाँ। तो for example regular grammar can also be known as like type three grammar, या context free grammar can be known as type two grammar. तो और भी बहुत सारे नाम हो सकते हैं, वो टेंशन नहीं लेना, मैं सबसे फंडामेंटल बात कर रहा हूँ। अभी जो रेगुलर ग्रामर है ना, ये मान के चलिएगा सबसे ज़्यादा रिस्ट्रिक्शन वाला ग्रामर है। देखो ऐसा समझो, ग्रामर में रूल्स जितने ज़्यादा रिस्ट्रिक्टेड होंगे उससे लैंग्वेज उतनी ही सिंपल बनेगी। ये छन्नी की तरह है, फिल्टर की तरह मैं बोलता हूँ। छन्नी फिल्टर, अगर छन्नी समझते हैं चाय जिसमें बनाते हैं, हाँ, तो अगर फिल्टर बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होगा, बहुत ज़्यादा कन्फाइंड होगा, तो जो बाहर उससे मेटल आएगा वो बड़ा you know simple होगा। अब कुछ ही सिलेक्टेड लोग उससे बाहर आ पाएंगे। लेकिन अगर फिल्टर बहुत ज़्यादा लिबरल होगा तो काफ़ी कुछ बाहर आ रहा होगा, तो उल्टा काम करेगा। ग्रामर बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्टिव है, बहुत सारी कंडीशंस इसमें है, जिस वजह से बहुत लिमिटेड एक बहुत सिंपल लैंग्वेज यहाँ से बाहर आ पाती है। तो रेगुलर ग्रामर जो जनरेट करता है वो करता है रेगुलर लैंग्वेज। क्या जनरेट करता है? रेगुलर लैंग्वेज। सबसे सिंपल टाइप की लैंग्वेज होगी। ग्रामर बड़ी रिस्ट्रिक्टिव थी और इससे जो बनेगा दोस्त, सॉरी, इसको जो एक्सेप्ट करेगा उस मशीन को बोलेंगे फाइनाइट ऑटोमेटा, जिस पे अभी हमें मेजर डिस्कशन करना है स्टार्टिंग में। Finite automata, this is one idea. Yes, अब उसके आगे बढ़ो, कॉन्टेक्स्ट फ्री ग्रामर है ना, क्या ये you know regular grammar से थोड़ा लिबरल है? हाँ, थोड़ा थोड़ा कम रेस्ट्रिक्शन लगाता है। इसकी वजह से जो लैंग्वेज यहाँ बनती है उसको बोलते हैं कॉन्टेक्स्ट फ्री लैंग्वेज। अब क्योंकि ग्रामर लिबरल है तो लैंग्वेज थोड़ी कॉम्प्लेक्स बनेगी, लैंग्वेज थोड़ी कॉम्प्लेक्स बनेगी तो उसको एक्सेप्ट करने के लिए मशीन भी पावरफुल चाहिए। तो क्या फाइनाइट ऑटोमेटा में वो कैपेबिलिटी है कि वो कॉन्टेक्स्ट फ्री लैंग्वेज को एक्सेप्ट कर सके? नहीं। तो क्या करना पड़ेगा? For this we have a new machine model called PDA. इसको क्या बोलते हैं? PDA, to be precise push down automata, है ना। तो ये ज़्यादा पावरफुल होगा रिलेटिव टू फाइनाइट ऑटोमेटा। ये जो पूरा स्पेस है, इसको वैसे मैं भूतिया स्पेस बोलता हूँ, वो क्यों, जब सब्जेक्ट आगे हम पढ़ेंगे तो आप ऑब्जर्व करोगे कि इसको भूतिया क्यों बोल रहा हूँ, but everything about this is भूतिया और अनडिसाइडेबल। खैर, this is context sensitive grammar. Again ये और थोड़ा सा लेस लिबरल होगा, सॉरी मोर लिबरल होगा, आ, और इसकी वजह से ज़्यादा कॉम्प्लेक्स लैंग्वेज इससे बनेगी। तो जो लैंग्वेज बनेगी सर उसको बोलेंगे context sensitive language. What will called it? Context sensitive language, which will be accepted by a machine called linear bounded automata. कौन उसको एक्सेप्ट करेगा? Linear bounded automata. That is one idea. Now taking it forward, in the last we have recursive enumerable grammar. क्या बोलेंगे? Recursive enumerable grammar. Now this is, इस, इसका दूसरा नाम बताऊं क्या है? अनरेस्ट्रिक्टेड ग्रामर। कह रहा भाई मैं कोई रेस्ट्रिक्शन लगा ही नहीं रहा, मैं सबसे लिबरल हूं, बट बच के रहिएगा क्योंकि ये सबसे लिबरल है, ये सबसे खतरनाक काम करेगा, है ना। So recursive enumerable grammar will generate recursive enumerable language which will be accepted by the most powerful machine till this date we know. आज भी इससे पावरफुल मशीन हमारे पास नहीं है, known as the one and only Turing machine. Again आप समझ सकते हैं, ग्रामर ने कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं लगाया तो जो लैंग्वेज बना बड़ा कॉम्प्लेक्स नेचर का बनेगा, जिसको एक्सेप्ट करने के लिए we need Turing machine. And now this is your entire subject, this is your entire subject. अब यहाँ पर अगेन समझिए, हमारा जो मेन कंसंट्रेशन होना चाहिए ना, now that must be on the languages. हमें लैंग्वेजेस समझना है, बट प्रॉब्लम क्या है, लैंग्वेज डायरेक्ट समझ आता नहीं है, कोशिश करते समझ नहीं आता। तो मैं अगर आपसे बोलूँगा कि ये एक लैंग्वेज यार बताओ रेगुलर है कि नहीं, नहीं समझ आएगा आपको। तो अब ये समझने के दो तरीके हैं, या तो एक ऐसा ग्रामर बनाया जाए जो उस लैंग्वेज को जनरेट करे, या तो एक ऐसा फाइनाइट ऑटोमेटा बनाया जाए जो उसको एक्सेप्ट करे। अगेन फॉर एग्जांपल, अगर कोई आपसे पूछे बताओ भाई C F L context free language का क्या डेफिनेशन है, कोई डेफिनेशन नहीं है इसका। इसका डेफिनेशन अगेन दो होंगे, क्या?
If there exists a context free grammar to generate it, then the language can be called as context free language, or if there exists a push down automata to accept it. किसी लैंग्वेज को कॉन्टेक्स्ट फ्री प्रूफ करना है तो क्या करना पड़ेगा, एक पुश डाउन ऑटोमेटा बना के दिखाइए जो इसको एक्सेप्ट करे। एक तरह का मशीन मॉडल है। यस, ये पूरा सिस्टम है सर। अब अगर मैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बताऊं, सब्जेक्ट पॉइंट ऑफ व्यू से भी बताऊं, तो मान के चलिएगा out of total at least 60% weightage in any exam is given to the first part only. ये बराबर बराबर नहीं है, 60% weightage is given to the first part only because इसके ऊपर ही सब बनेगा। ये, ये बिल्कुल अलग-अलग मशीन नहीं होंगे। फाइनाइट ऑटोमेटा में मैं कुछ ऐड करूंगा, then it becomes a PDA. PDA में फर्दर कुछ ऐड करता हूं, then it becomes a Turing machine like this. Yes, so this is one idea. Now remaining में I can say 20% weightage can be given to this idea, that is the context free part. यहाँ पे हर जगह मशीन मॉडल पे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ग्रामर पे भी पूछे जाते हैं ओवरऑल। हालांकि एक बात मैं बता दूं, अभी मैं TOC के पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहा हूं तो मैं इसको ज़्यादा रिस्पेक्ट नहीं कर रहा। As far as compiler is concern, 80% of the total compiler relates only with this idea, that is context free grammar. तो वहां पर ही अपनी पावर दिखाता है, है ना। टॉकिंग अबाउट दिस 0%, मैंने बोला ना भूतिया, सो ये नाम ज़रूर आप पढ़ोगे कभी ना कभी, बट आज तक किसी एग्जाम में मैंने इस पूरे आइडिया से कोई रिलेटेड नहीं देखा क्वेश्चन। इसकी प्रॉब्लम क्या है, what's wrong with linear bounded automata, क्यों लोग इसके बारे में बात नहीं करते, ये समय आने पे समझेंगे। अभी हमारी इतनी अंडरस्टैंडिंग भी नहीं कि हम इसकी प्रॉब्लम भी समझ सकें। And then the last 20% I will say, you know, this is the most most conceptual part. Turing machine, complexity theory, decidability, halting problem, बहुत सारी चीज़ें हैं। और इस पूरे टॉपिक के साथ प्रॉब्लम क्या है, ज़्यादातर केस में सर बच्चे से रट रहे होते हैं, रट्टाफिकेशन, डिंग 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 डिंग, halting problem, this that that, but decidability, undecidability, ये क्या है, कैसे इन पे काम किया जाता है, क्या अंडरस्टैंडिंग है, मुझे लगता है थोड़ा बच्चा गोलम गोला यहाँ कर रहे होते हैं। सो मैं कोशिश करूँगा कि ये सारा पैटर्न आपको समझाऊं। ये तो हुआ है सब्जेक्ट का वर्टिकल क्लासिफिकेशन, मेरे को मज़ा आता है, मैं इसको हॉरिजॉन्टल क्लासीफाई भी करता हूँ। As far as again TOC is concern, I will say अगर मैं इस तरह से देखूँ ना, so this subject is more aligned as far as your syllabus is concern towards the machine part. So मैं बोलता हूँ 60% क्वेश्चन आप देखोगे ना, और sometimes even more, will be directly from the machine. Finite automata language बताओ, लैंग्वेज है फाइनाइट ऑटोमेटा बनाओ, इस तरह के क्वेश्चन मशीन मॉडल पे। पीडीए लैंग्वेज बताओ, लैंग्वेज है पीडीए बनाओ, समथिंग लाइक दिस, मैचिंग करो, machine model will be directly involve. And again the remaining 20-20% Will be on the language identification. जब इतना पढ़ लोगे, चार लैंग्वेज है, बताओ कौन सा दो रेगुलर है, कौन सा दो रेगुलर नहीं है, बताओ ये लैंग्वेज सी एफ एल है कि नहीं, एंड द ग्रामर पार्ट, बताओ ये ग्रामर से ये लैंग्वेज जनरेट होगा कि नहीं, इस लैंग्वेज का ये ग्रामर है कि नहीं, इस तरह की अंडरस्टैंडिंग। अब अगर आप ये पूरा आइडिया समझ पा रहे हैं, है ना, और इस सब्जेक्ट को वर्टिकली हॉरिजॉन्टली दोनों तरह से देख पा रहे हो, तो मेरे को बताओगे कौन सा टॉपिक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है? The you see 60 and 60, जिससे हम स्टार्ट करेंगे द फाइनाइट ऑटोमेटा। यहाँ से बहुत सारी दिशाओं में चीज़ें निकलेंगी, आइडिया क्लियर होगा। तो पहले हम मशीन मॉडल की बात करूंगा, then will go to regular grammar. यहाँ पे एक और आइडिया होता है रेगुलर एक्सप्रेशन, उस पर डिस्कशन करेंगे। Completing this part, I will go this and then this and then this, और sorry I will go this and then this, and सबसे लास्ट में बात करूंगा भूतिया की, एलबीए की, इसका क्या प्रॉब्लम है, क्यों इसके बारे में बात नहीं करते। यस, तो मेरे ख्याल से जो एजेंडा था कि पूरे सब्जेक्ट का एक फंडामेंटल क्लासिफिकेशन करूं, आई थिंक वो बात आपको समझ आई होगी। आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए और मुझे बताइए, फीडबैक दीजिए ताकि मैं फर्दर इंप्रूव कर सकूं। Thank you so much.
दोस्तों अगर आप मुझसे सारा सिलेबस डेली थ्री आवर्स लाइव पढ़ना चाहते हैं तो गेट कैटेगरी के अंदर सब्सक्राइब करिए अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर, रेफरल कोड यूज करिए K G Y T ten percent discount के लिए। बाकी सारी इंफॉर्मेशन के लिए वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा।